तो लास्ट फ़ल एपिसोड में तुम लोगों ने देखा कि फ्रैंक्लिन, शिंचन और हुमन डेविल फाइनल प्लैन मनाते हैं सर्वियर नांसिंग लेडी पर अटैक करने का और वो लोग उसको कैप्चर कर लेते हैं एक रेड सरकल के अंदर और काफी मुश्किल से कैप्च करता है उस सरकल से निकलने में और साथ ही साथ रेड आय मॉस्टर अटैक कर देता है फ्रैंक्लिन, शिंचन और हुमन डेविल पर और साथ ही साथ इनकी गाड़ी पर जला देता है और वहां से उस सर्वियर नांसिंग लेडी को वो लेके भाग जाता है यहां दूसरी दरह शिंचन और हुमन डेविल रिसर्च करते हैं उस रेड आय मॉस्टर के बारे में और उन्हें फाइनली पता चल चुका होता है कि उसे कैसे मारता है और उसके बाद वो लोग समुदर के अंदर जाते हैं सारी अपनी प्लैनिंग एक्जिगूट करते हैं और अब बारी है फा के बना ली थी आर उसको खथम करने की अरहा यार आज रेड आय मॉस्टर को खढम कर ढ डालेंगे और लेड आइइ मंश्टर को खढम करते ही आज हम लोग शर्वेन अन्सिंग लेडि और युको भी कहतम कर सकते थे बट सीन के है वो पहले बहुत ही जाता है श्रॉंगत लेकिन अब क्या हो गया है गैज यह जो सर्वेयर नांसिंग लेडी है उसने लास्ट टाइम 50% अपनी पावर के यूज़ करके एक रेड आय मॉंस्टर को बना दिया अब उस सर्वेयर नांसिंग लेडी के पास उसकी पहले से आधी पावर बची है तो अब उसको हराना थोड़ा सा पहले का कंपेरिजन इजी होगा और तब और ज्यादा इजी हो जायगा अगर हम लोग पहले रेड आय मॉंस्टर को हरा दें इसलिए आज मैं रेड आय मॉंस्टर का काम तमाम कर दूँगा और उसके जस्ट बाद हम लोग सर्वेयर नांसिंग लेडी पर भी तबाही मचा देंगे और उसका भी दी एंड कर देंगे फिलाल प्लैन तुम लोग को पता होगा अगर तुम लोग ने लास्ट एपिसोड देखा होगा सर्वेयर नांसिंग लेडी का फिर भी अगर नहीं देखा तो मैं तुम लोग को एक बार एक्स्प्लेइन कर देता हूँ प्लैन क्या है चल भाई बैड़ के हुमन डैविल चलो यार चलो तो पानी के अंदर हम लोग ने बनाई है एक जगा और वो जगह है गाईज एक सिकिंड कहा गई ओ वो रही वो जगह तो देखो भाई उस वाली जगह पर हम लोग को अपने पीछे उस रेड आम मोंस्टर को भगाते हुए लाना है और यहाँ पर जैसी हम लोग लाएंगे वो फ्रीज हो जाएगा क्योंकि इसको भाई अपने हुमन डैविल ने ऐसा बनाया है कि इस पे कोई भी मोंस्टर आते ही फ्रीज हो जाएगा और तभी हम लोग इस वाले प्लैटफोर्म के उपर छोड़ देने वाले हैं करेंट ऐसा यह स्पेशल प्लैटफोर्म ही बनाया है अपने हुमन डैविल ने जिससे इसके उपर बहुत ही तगड़े लेवल का करेंट आ जाएगा और जिसकी वज़े से उसको जटके लगने लग जाएंगे अपना वो जो रेड आई मौस्टर है जटके लगने की वज़े से वो किसी भी पावर का यूज नहीं कर पाएगा और उसी वक्त जिस वक्त उसको शौक लग रहा होगा उसी वक्त मुझे उसकी आँख के अंदर स्नाइपर से शूट करना है और उसके बाद सिंपली उसका दी एंड हो जाएगा यह तो प्लैन है और अभी प्लैन को एक्जीक्यूट करने के लिए हमें वेट करना है का इस रात होने का ताकि हम लोग रात होते ही उस रेड आई मौस्टर को ढून सकें और फिर उसको अपने पीछे कुटों की तरह भगाते हुए लाएं और यहाँ पे लाके उसे मार दें यह हमारा प्लैन होने वाला है और प्लैन में कोई गड़बड की भाई कोई उमीद ही नहीं है होगी कि नहीं कोई गड़बड चलते हैं फटाफट रात होने ही वाली है थोड़ी देर में आजा वे शिंचन भाई फटाफट आजा अरे चलो चलो यार मेरे को बैठने तो दो आजा आजा आगे बैठ जा ओए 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 मेरी जेट्स की सरकरीती अभी नीचे टिक गई एक ही जगह पे जेट्स की अपने बहुत जादा काम आने वाली है जब हम लोग उस रेड आय मॉंस्टर को अपने पीछे भगाते हुए लाएंगे बाकी यहाँ पर इतने सारे लोग क्यों पड़े हुए है अचा बीच है तो लोग तो पड़े ही होंगे लेकिन इस टाइम पड़े हुए है भाई रात को नहीं पड़े होने वाले यह लोग यहाँ पर रात को यह एकदम शान्त रहने वाली यह जगह यहाँ पर एकदम पर सही मैं भाई उसकी आंख पे गोली चलाने वाला हूं एक दम बैस्ट है एक्चली में इसको लिए कर आया थे हम लोग सर्मेर नांसिंग लेडी को भेहोश करने के लिए उस पर इस्तमाल किया भाई हम लोगोंने काफी बार बट अब तो भाई वह हमारे सामने दो सेकंड के तो यह टिकती भी नहीं है फ्रीज भी नहीं होती है कि हम लोग दो बारा इसके यूज कर सके कोई बात नहीं इसके यूज करें हम लोग उस रैड़ आय मॉस्टर पर और खतम कर डालेंगे फिलाल तो अभी रात होनी वाली है भाई गाड़ यह बंद हो जानी ची अभी तक क्योंकि खौफ तो अभी भी है भाई फुल एकदम सर्वेर नांसिंग लेडी का तो जैसा कि मैंने कहा काफी जादा रात हो चुकी है और सर्वेर नांसिंग लेडी के खौफ की वज़े से भाई यहां पर एकदम ही शान्ती हो चुकी है अब है यूमन डैविल को कहां पीछ को ढूनने के लिए अभी अगर रास्ते में हमें सर्वेर नांसिंग लेडी मिलती है तो हमें उससे कोई पंगया नहीं लेने है अभी सबसे पहले रेड़ नांसिंग लेडी को खतम करना जरूरी है और उसी के लिए हम लोगों ने पूरा का पूरा ट्रैप बिचाया है तो मिलने को तो भाई कहीं भी मिल जाएगा वो उसका कोई भरूसा नहीं है लेकिन एक सेकेंड मान लो भाई उस सर्वेर नांसिंग लेडी नो उसको फिनिश कर दिया हो अभी तक खुदी और वापस से अपनी पावर्स गें कर लियों 100% पावर्स हो गई हो उसके पास अरे या सेंट आप चान मारना पड़ेगा क्या इसके लिए ठीक है जूनते हैं भई पता नहीं कहां चला गया बागी तुम लोग नहीं तक वीडियो को लाइक नहीं कि तो वीडियो को लाइक करो भई क्योंकि आज फाइनली सर्वेर नांसिंग लेडी को लोग खदम कर देने वाले महीं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले हों से इससे लिए जाव वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो फटाफट के अब यार कहां है यह रैड आई मॉंस्टर दिमाग खराब करका है लोस्ट रैंडॉस मैं पता नहीं कितने हाइवे बदल लिया मैंने अभ यह हाँ फ्रैंक्लिन अभी तुम को समत हो यार अभी हार मानने के जरूरत नहीं अभी तो हमें बहुत मुश्किलों का सामना करना है आज उस सर्वेंट डांस इंग लेड़ी को हराने के लिए टेंशन मतले भाई, टेंशन मतले कोई भी मुश्किला है, मैं बिल्कुल भी हार मानने वाला नहीं हूँ, और आज खतम करके ही रहेंगे उसे, पाकी कितना भटकू मैं, यार रेड आई मॉंस्टर में अगर इतना जाधा टाइम लगेगा तो हम लोग सर्में नांसिंग लेड भाई, रेड मॉंस्टर, मतलब रेड आई मॉंस्टर, अरे फ्रेंक्लिन, पीछे लो, पीछे लो, गाड़ी को पीछे लो, क्या हो गया भाई, मैंने शाहिद उसे देखा, किसे, अरे रेड आई मॉंस्टर को देखा, क्या, हाहा, मुझे लगता है, मैंने रेड आई मॉंस् देखो देखो है है यार वो रेड आइ मॉंस्टर ही है एक सेकेंड डुक जाओ आराम से आराम से आराम से के लेट्स को भाई फोन का केमरा निकाल के देखता हूं लेट्सी भाई अब कहा है कोई पता नहीं यार कहा चला गया अब यार दिखा दो था कोई डफिनट्ली आई आड़ी के अब बैठो ये गाडी के अंदर बैठो इधर यहा चुका है हेलो ओके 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 चलो भाई फटा फट फट फटा फट अरे यार वो तो पीछे ही यह जस्ट हमारी घारी के तरी पीछे पढ़ गया यार वह और यही तो चाहिए मैं ओहाँ यही तो चाहिए था मैं का डूआ कर चलो सताफ़ानी जल्दी गाड़ी चलानी यह тип लेकर चल रहा हो लेकर चल रहा हूं जस्ट हमारे पीछे ही है जो हमें चाहिए था वही होना है हमारे संग ओके किसमत अपना फुल एकदम साथ दे रही है गाईज लेट्स को फट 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 ट्रैप एकदम बिलकुल रेडी है अब इसको ले जाके बस ट्रैप के अंदर फ उसलिए फटा फट तयार रहो हम जो चलते हैं जट Ski की तरफ टा फट फट चलो, चलो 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 घर Aa अब करहे है वो है अब ही तक यह था अब है एसे कैसे चलागे वह कहाँ चलागे है अब तक तो यही था पीछे था अब चोड़ो जो भी हो हम लोग जेटसकी की तरफ चलते है वह पक्का इधर ही कहीं होगा शयाद वह चुपके अटेक करने की कोशिश में है अरे हा यार पात तो तुमने सही कई ओ देखो कर दिया अटे हाई यूमन डेविल क्या करना है अफटाफट से यार उस ट्रैप के उपर से लेकर चलो और यह वही ट्रैप दो जाएगा देखो बीच में वह वाइट कलर का लाइट दिख रहा है बस उसके अंदर यह फस जाएगा यार तेरे पास बड़ी अनोकी अनोकी पावर्स है ऑख्ञान करता है और अब अब यह गया खोट ब्स एकान यह वाट को अन ज चाहाए कोले कि अब क्षब से यह वाली पावर Digital के अन्दर अब चू जाएगा अब बता अब है कि ब्याख़ करने शारु यह जए अब कुछ नी धीम अब दाख़ता जिए होग। ठीक है Franklin, ready रहो तुम हाँ ठीक है, जैसी current जाएगा वैसी attack करना है भाई बिल्कुल गुसे में आया यार वो औरे तो डरते हैं हम लोग लिटरली में गुसे में आया यार वो ओए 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 गाड़ी गाड़ी, ओए अराम से होए, human devil जल्दी कूद चल्दी कूद भाई ओके, आग वाली power का इस्तमाल करी दिया, इसने कोई बात नहीं, आग वाली power का इस्तमाल किया तो क्या हो गया, अब हम लोग अपनी powers का इस्तमाल करेंगे, और अब इसकी आग वाली powers बिल्कुल काम भी नहीं करने वाली है क्योंकि हम लोग पानी के अंदर है और हमारी current वाली power बहुत epic काम करने वाली है क्योंकि ये हमारे platform के ओपर फस चुका है human devil कहा गया bro तू अरे बगल में यार तुमारे चल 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 अफटाफट से अपनी power के use कर current छोड़ दे इस platform में अभी लो अरे तुम तो हट जा उस platform से अचा ठीग या लेकिन मैं फिर खड़े हो के कहा गोली चलाओंगा भाई पानी के अंदर तैरते तैरते तुम sniper नहीं चला सकते लगता तो नहीं है नहीं यार पानी के अंदर तैरते तैरते इस नाइपर नहीं चला सकता तो वो कोई नहीं वो जली हुई boat पे खड़े हो के चला देना अरे हाँ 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 यह बढ़ी है रुक जो से लेके आता हूँ ले बाई जली हुई boat मैंने इधर ही रख दिया है चलो मैं फटा फट से current छोड़ता हूँ अपने platform के अंदर कर दे कर दे activate कर दे ओके ओके कुछ तो हो रहा है भाई उसे कुछ नहीं बहुत कुछ हो रहा है शौक दे दिया है मैंने अरे वा यार तुने तबाही तो मचा दी भाई मानना पड़ेगा भाई बंदा तो तू एकदम बहुत ही सही है अरे अब तारिफ करना बंद करो यही सही मौका है उस पे स्नाइपर से शूट करने का उसकी आँख पे फटा फट से अभी जैट स्की पे चड़ता हूँ मैं जल्दी फ्रैंक्लिन जल्दी जल्दी कर रहा हूँ यार एक सेकेंड अपनी दगोल्डन स्नाइपर तो निकाल लो का है मेरे पास बहुत सारी स्नाइपर से ये रही मेरी दगोल्डन स्नाइपर चलो फ्रैंक्लिन ओके इस इस दा मूमेंट इस इस दा टाइम अबै पानी आ रहा है यार अबै आँख अबै अपनी आँख बचाने की कोशिश कर रहा है वो उसे भी पता है आँख पे गोली लगते ही वो खतम हो जाएगा इसे लिए आँख बचाने की कोशिश कर रहा है वो चल्दी एकदम सही निशाना लगाना फ्रैंक्लिन अब है यार भाई कैसे लगाऊं सही निशाना ये पानी की लहरे बार बार ऊपर आ रही है मेरा एम बिगाड़ रही है भाई तेरी वो जो हवा में उडाने वाली पावर्टी वो कहा गई ओ अच्छा या दिलाया रुप जा तो तुम पर यूस करता हूँ चलो फ्रेंक्लिन कर दो अटेक थैंक यू ब्रो थैंक यू यार यूमन डैविल हवा में उडाने के लिए तेरा बहुत जादा शुक्रिया अब बढ़िया एम मिल रहा है गाई लेट्स को इसकी आख पर शूट करते है फटा फट एक निशाना और खतम यह बंदा हमेशा के लिए कम आन बस यहां पर यहां पर शॉक तो भाई खतरनाक लग रहा है शॉक तो बटा ओ शुट मिस कर गया मैं नहीं नहीं भाई क्या करेरहा तुमसे एक गोली नहीं चल लए उपर हुआ में कर दिया फिर भी अब मैं क्या करू है भार वर यह पोसिशन चिंस मैं क्या करूं अरे यार कम ओन फ्रेंक्लिन यार बहुत मुश्किल है बहुत मुश्किल भाई तू अगर यहां पर हो था तब तेरे को पता चलता लिटरली मैं यार उसको उस पे गोली नहीं लग रही है भाई अरे यार तुम नीचे आज़ो जैट्सकी से ही ट्राइब करो ठीक है ओके स्नाइपर के अंदर गोली ही नहीं लाया मैं मतलब खतम हो गई है सारी गोलिया अब चलो दूसरी स्नाइपर से शूट कर लो ठीक है नॉर्मल वाली से करता हूं यार मैं भी बिल्कुल ही अजीब हो गरीब हूं लेट्स गो फाइनली एम मिला है लेट्स को ओके मैं वही तो तो इस उपर करेंट है पूरे प्लैट्फॉर्म के उपर और इसी के साथ फाइनली दी एंड हो चुका है इस रेड आई मॉंस्टर का भाई इतना परफेक्ट ट्रैप बनाया है था हम लोगोंने कि इसे अटेक करने का लिट्रली में हमारे उपर कोई मौका नहीं मिला कोई अब यहांसे कैसे जाये एक काम करता हूं मैं साइड में जाता हूं और वहां से एक जेट्सकी लेकर आता हूं फिर उस पे हम लोग तीनो चारो चलेंगे तीनो चारो मिया नहों पे पानीगंदर का है मतलब तीनों चलेंगे यार अरे खतम कर दिया क्या उसे अब खतम भई खताम रेड आई मॉंस्टर खताम तू भी आ गया संग में और क्या चलो एक बोट लेकर आते हैं लेट्स गो गाइज यह बोट हाउस है इसलिए यहां पर बोट का बड़ी जल्दी इंतिजाम हो जाता है चल भाई आजा फटा फट बैड भाई अब तुम जाकर लेकर आओ मैं किसी भी बंदे की बॉड़ी छोड़ता भी नहीं हो खतम जलाद हो भाई उसे एकदम खतम कर दो कोई नामों निशान नहीं बचना चीए कोई दुबारा जिन्दा होने के चांस ही नहीं बचने चीए अपने को कोई रिस्क लेने का ही नहीं है इसलिए भाई मैंने अपना व नहीं होगा क्योंकि पता निए उस तर्में नांसिंग लेडी की पावर्स को कोई नहीं जानता है हर बार वह अलग न्यू न्यू पावर्स दिखा देती है इसलिए भाई इसको पूरी बॉड़ी बॉड़ी सब तहस्त नहस कर दो कुछ नहीं बचना चीए इसका नामों नि सब्सक्राइगा बहुत ही बढ़िया और इसके अलावा मेरे पास भाई स्टिकी बॉंब्स तो ही लेट्स को फिनिश भाई कुछ नहीं बचना चाहिए यहां पर खतम खता मौरिसी के साथ यहां पर हमेशा के लिए इस रैड आय मॉंस्टर का काम तमाम हो चुका है और अब इसके जिन्दा होने के भी कोई चांस नहीं बचे है जिन्दा होने का भी कोई अब चांस नहीं है खतम हमेशा के लिए दार ब्रेड आय मॉंस्टर अब बचती है भाई सर्वे एंड नांसिंग लेडी इसको कुछी देर में हम लोग उसको भी खतम कर डालेंगे चलो फिलाल यहां से निकलना होगा हम लोगो को अरे फ्रेंट भी पहले देख तो ले यार वह डेट तो हो गया ना कुछ नहीं बचा है सूबह हो गई है गैस और हम लोग इंतजार कर रहे है कि आग बुझ जा है और फटा फटसे हम लोग देखें कि आखिर कर वह खतम हो गया कि नहीं बटिया अगी नहीं बुजरी है लेकिन कोई बात निहीं, एक चीज़ बढ़ी है, फाइनली धार राडाय मोंस्टर का काम थमाम हो चुका है दो गंटे और बीच चुकें और अब फिलाल वो बोट भी राक हो चुकी है और वो जो रैडाय मॉंस्टर था वो भी राक हो चुका है अब सुबा हो गई है सर्वेर नांसिंग लेडी का कोई खत्रा नहीं है अब आज रात को हम लोगो को कुछ भी करके सर्वेर नांसिंग लेडी को खत्म करना है क्यों मैं हुमन डेविल पिल्कुल यार आज तो वो गई लेट्स गो मैं क्या बॉल वगेरा से खेलना हूँ भाई हम लोगो पहले एक गाड़ी चाहिए क्यों हमारी गाड़ी लास्टाइम यार उस रैड हैं मॉस्टर ने कल रात को पूरी भोड के रख दी इसलिए गाड़ी चुरात में फटा फट यां पार्किंग से और अब आगे की प्लैनिंग करते हैं कि आगे हम लोगो को करना क्या है देखो भाई जादा प्लैनिंग की जरुरत नहीं है सिंपल सा स्चीन है अब हम लोगो बस सर्में डांसिंग लेडी को नहीं नहीं भाई एक सेकेंड अरे यार पिंचान, चॉब, लेस्टर, साइमन सबको कौन बचाएगा हाँ भाई अपना माइकल भी इन सबको आखिर में बचाएगा कौन भाई तो सर्में डांसिंग लेडी को खतम कर दिया तो फिर इनका क्या होगा नहीं भाई, अम लोग डैरेक्ली ऐसे नहीं खतम कर सकते हैं पहले इन लोगो को बचाना पड़ेगा, फिर खतम करने के बारे में सोचेंगे लेकिन यार प्राब्लम यह है कि इन लोगो हम लोग बचाएगे कैसे बाबा जी भाई उनसे जाके पूछ के आते हैं कि अरे यार वो तो खुद गन्ट्रोल में उस सर्वे नांसिंग लेडी के अबे लेकिन लास्ट टाइम भई कुछ तो हुआ था और उनका एक कंट्रोल हट गया था नो भई अरे लेकिन अभी भी कंट्रोल में होंगे तो नहीं नहीं मुझे नहीं लगता भाई अभी तक कंट प्रोल से बाहर आ गये होंगे और आई गैस वह आप हमारी हेल्प करने के लिए पूरी तरीके से रेडी होंगे तो चलो यार फिर फटाफ्ट से नौर्ट यंग्टन निकलते हैं उन्वाले बाबाजी से हेल्प लेने के लिए है अरे हां यार फ्रैंक्टिन मुझे तो लगता में दो चलते हैं और फिर से पहले एरपूर्ट निकनता है फटा-फटसारा काम बदेंग करना पड़ेगा गैस हम लोग बैब को जल्दी दे काम निप्टाते हैं ओके एैयरपूर्ट पहूंचने ओले मॆ अब कर도 यह रास्ता वही रोड है जहां से भाई हम लोग भाग रहे थे और हमारे पीछे रेड आय मॉंस्टर पड़ा हुआ था फिलाल अब रेड आय मॉंस्टर नहीं है मजा आ गया अरे यार एरपोर्ट पहुंशे है तब तक कुछ न्यूज व्यूज लगाओ यार न्यूज ठीक है ले भई लगा देते हैं न्यूज चलो भई फोन पर लगा दिये मैंने न्यूज थोड़ी न्यूज देख लेते हैं अरे गाड़ी भी चलाते रहो है हर अब या तो सिर्फ न्यूस चलेगी या सिर्फ गाड़ी चलेगी अरे ठीक है ठीक है सुनने दो अब ध्यान से चल क्या रहा है तो लॉस सेंटास के लोगों ये बहुत ज़्यादा बैड न्यूस है सर्वियर नान सिंग लेड़ी ने यहां पर बहुत ज़्यादा तबाही मचा दी है पहले तो वो एक आद लोगों को ही किटनैप क्या करती है लेकिन अब वो एक साथ 12, 12, 15, 15, 20, 20 लोगों गिटनैप कर रही है जिसकी वज़े से लोस सेंटास में से काफी सारे लोग गायब होते जा रहे हैं और पता नहीं सर्वियर नांसिंग लेड़ी को अचानक से क्या हो गया है लेकिन लोगों के जिंदगी में तबाही मचा के रख दिया उसने और अब एक साथ खबर ये आ रही है कि पूरे 10, 10, 20, 20 लोग गायब हो रहे हैं भाई ये सर्वियर नांसिंग लेड़ी तो अलगी पागल हुई पड़ी है अरे यार जैसी उसको पता चला हो गया यार वो अलगी पागल हो गई ही हाँ न्यूज वालों को तो पता नहीं है भाई कि वो क्यों अचानांक से पहले एक एक लोगों को गायब करती थी रात को अब एक ही बार में एक एक दरजन लोगों को क्यों गायब करी है न्यूज वालों को कोई अंदाजा नहीं है बस न्यूज वाले कह रहे हैं कि भाई वो पागल हो गई है लेकिन हमें रियल बात पता है अरे हाँ यार हमें पता है वो सर्मिया नानसिंग लेडी क्यों इतनी पागल हुई पड़ी है क्योंकि हम लोगों ने उसके एक दोस्त को मार दिया पता ने भाई वो दोस्त कहला आएगा या फिर क्या ही कहला आएगा लेकिन हाँ उसकी हाफ पावर्स तो थी नो भाई वो तो इसलिए वो पागल हो गई है क्योंकि उसकी half powers को हम जोने खतम कर दिया है और वो half powers थी भाई वो red eye monster और उसको हम जोने खतम कर दिया है इसी बात से वो बॉकल आ गई है sirər बेनांसिंग लेडी और वो गुस्सा निकाले कि इस पे हम लोग तो इधर से उधर भाग रहे हैं उसको हमारे बारे में कुछ पता नहीं है वो गुस्सा निकाले है भाई लोस सेंटोस के लोगों पे पहले वो एक एक दोदो को गैब करती थी अब एक ही साथ वो दस दस बारा बारा पंदर पंदर लोगों को गयब कर रही है। वाहिष बचाना पड़ेगा फटफट से। अरे यहाँ यह फटफट हम लोगों सुनुट नckया एकते हैं। अरे हाँ याँ और फिर हम लोग सर्में डांसिंग लेडी को खतम कर देंगे हैं बाई बिलकुल अराम से बस पहले लोगों को बचाना ज़रूरी है और चलते हैं इसी काम के लिए नौर्थ हैंटन लेट्स को कोई प्लेन नहीं है प्लेन याँ पर है तो अपना वो रेड वाल तो अ बैट शर्थ है यहाँ इसी से काम चलते हैं चलो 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 जो मैं बैठ गया अरे यह हमें दो बैटने नहीं बैठो ना फटाफट ओके शिंचेन आगे बैठ गया चल भाई human devil तू भी कहीं आजा देख ले इदर जगा बगा मिल जाए तो अबे तेरे लिए जगा नहीं है अरे यार लगता तो नहीं है अबे यार फाइदा क्या फिर इस plane का एक दम वाहियाद plane अरे यार चलो चलो उस रेड़ वाले कोई लेकर चलते है थोड़ा बहुत धुमाई तो आ रहा है ठीक है चलो गाइज होप कि ये थोड़ी बेटर कंडिशन में हो रास्ते में धोखा न दे दे हमें ये चल भाई बैट फटा फट शिंचैन इसके अंदर तो बैट जाएगा न भाई तो इसके अंदर तो बहुत सारी जगह है अरे चलो यार फटा फट चलो हो ओके गैस फटा फट निकलते हैं अभी या से हम लोग नौर्थ येंक्तन के लिए और चलते हैं उन वाले बाबा जी से मिलने के लिए यार पले उन क्यों लग रहा है मेरे फूखा देगा नहीं प्लीज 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 दोका मत दियो भई चलते है गार गैज नोर्ट एंक तन एक दुन बीद गया यार प्लेइन काफी जादा स switch था आते आते काफी time लग गया है एक दिन में तो पता नहीं भई उसने कितने सारे और लोगों को गयाप कर लिया होगा उस सर्वेयर नान सिंग लेडी ने वैसे ही पागल हुई पड़ी है वो ओके होप की यह जो हमारे हेल्प करने वाले बाबा जी है भाई यह ठीक हो चुके हो उमीद करते हैं वरना फिर तो यहां पर आने का कुछ फायदा ही नहीं होगा चलो भाई क्या पदा वापस से भागने की जुरत पड़ जाए इधर तो है नहीं भाई वो अब यार लिटरली में यहां तो आना वेस्ट हो गया भाई अरे यार एक काम करो थोड़ा ढूंडो अब किदर ढूंडो मैं इतनी बड़े नौर्थ येंग्टन में अरे यार थोड़ा से ढूंड़ते हैं क्या पता मिल जाए इधर उदर ठीक है के प्लेन हमने इधर लैंड किया इधर से तो आई रहे हैं इधर तो नहीं दिखे वो इधर है क्या वो बाबा जी हेलो हेलो वेट यह रहे यार यह तो बेहोश पड़े हुए है कि एक सेकंड हाँ बेहोश है बेहोश है भाई तो फटा फट से इधर लाओ यार मैं अपनी पावर्स के यूज़ करके उन्हें होश मिलाता हूं अच्छा अरे चोटी मोटी चोट तो ठीक कर सकता हूं भूल गए अरे हां तू तो अपना बढ़िया बंदा है फटा फटा फटीक कर फटा फट लेडी को हराते अभी हराय का है मतलब हराएंगे तेरे बिना भाई ये सारी चीज़े एक्दम इंपॉसिबल ही थी इसलिए गाइस यूमन डैविल के लिए यार हूमन डैविल ओपी बनता है कमेंट में अगर तुम लोगोंने भी धक नहीं लिखा तो बाबाजी होश में आ ये सर्वियन नानसिंग लेडी ने आप पे कबजा कैसे कर लिया उसके बारे मेरे को कुछ भी नहीं याद लेकिन मैंने अभी मेडिटेशन और अपनी पावर से पता लगा है कि तुमने एक मॉंस्टर को ख़तम कर दिया है हाँ भी मॉंस्टर ख़तम कर दिया है मैंने रैड ये नानसिंग लेडी ने जितने भी लोगों को किटनैप किया है उन लोगों के बारे में कैसे पता करूं मैं ओके इसका देखो अब लास्ट तरीका बचा है और वो तरीका है तुम्हें खुद सर्वियन नानसिंग लेडी के चंगुल में फसना होगा और वो जहां पर भी लेकर जाए वहां पर जाना होगा ओके मान लो मान लो उसने मेर को मारा नहीं मान लो मेर को बेहोश करके जहां पर वो दरजनों लोगों को ले लेकर जा रही है जहां पर पिंचेन चॉप अपना लेस्टर वेस्टर जहां पर इन सब को लेकर गई है मान लो वहां पर मैं चला ठीक है ठीक है लेकिन वहां पर पहुंचने के बाद क्या वहां पर पहुंचने के बाद मैं वहां से बाहर कैसे निकलूंगा बास इतनी सी बात है यह मेरे लिए इतनी सी बात है क्यों क्योंकि तुम्हें मैं एक ऐसी चीज दोंगा जिससे तुम्हें पोडल क्रियेट करोगे और वो पोर्डल डिरेक्ली खुलेगा लॉसेंट आस्ट में। हैं? कौन सी ऐसी चीज है सर? इस चीज का नाम है फ्लेयर। फ्लेयर ओके। इस फ्लेयर से होगा क्या? ये मेरे पास एक ही है और काफी सालों की मेहनत के बाद मैंने इसे बनाया था। सोचा नहीं तक कभी किसी को देने की नौबत आएगी लेकिन अपसी सर्वियर नांसिंग लेडी को खतम करना है और उसने जिन लोगों को पकड़ा है अगर उन लोगों को बचाना है तो इस फ्लेयर को यूज करना ही पड़ेगा। तो ये फ्लेयर से होगा क्या। तुम देखो प्रॉब्लम क्या है सर्वियर नांसिंग लेडी के उस जगा पर तो पहुँच जाओगे जहां पर वो लोगों को रख रही है लेकिन वहां से निकलोगे कैसे। यही में प्रॉब्लम है बस वहां पर जाकर उस फ्लेयर को यूज करना एक पॉर्डल क्रियेट होगा और उस पॉर्डल के थ्रू तुम उन लोगों को लेकर आ सकते हो। ओके ओके गॉट दिस तो फटा फुरसे वो फ्लेयर मुझे दे दो। बहुत कीमती फ्लेयर है संभाल कर इस्तमाल करना एक ही है मेरे पास। ठीक है तो एक ही दे दो। यह लो। यह फ्लेयर सर आपकी। बिलकुल एकदम सूझ भूच के साथ इसे इस्तमाल करना और सिर्फ एक ही बार इस्तमाल कर सकते हो बोडल क्रियेट होगा वहां से सारे लोगों को लेकर निकल जाना ठीक है समझ गया लेट्स को अभी फिलाली से रख लेते हैं और चलते हैं गाइस वापस है लॉस और आइस यह मिशन मुझे अकेले ही करना पड़ेगा क्यों मैं हुमन डेवि बिलकुल यार यह तो तुम्हें अकेले ही करना पड़ेगा तुम्हें अकेले ही सर्वियर नानसिंग लेडी के चंगुल में फसना पड़ेगा और फिर वहां पर प хозя होगा जहां उसने सारे लोगों को पकड़ रखा है और इस फ्लेयर का यूस करके वहाँ से तुम्हें सार सिर्फ एक ही तरीका है सर्वेंट नांसिंग लेडी के चंगुल में फसना और यही मैक करने वाला हूँ काफी जादर रिस्की होने वाला है इसलिए मैं अपने संग फोन थोड़ा बहुत खाना पीना और साथ ही साथ भाई वो भी लेकर जाने वाला हूँ क्या बोलते हैं वेपन्स वगेरा एक पिस्टल क्योंकि बाखी वेपन्स तो शायद वो छीन ले लेकिन एक पिस्टल मैं छुपा के लेकर जाओंगा और यह अपनी फ्लेयर तो लेकर जाओंगा ही अरे यार लेकिन मालो अगर उसने कि ट्नैप करने की जगा बेहोश करने की जगा सीधे तुम्हें टपकाई दिया तो हो अबै यार थोड़ा तो अच्छा बोल भाई शिंचैन अरे यार मैं तो जस्ट बात कह रहा हूँ नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं होगा मैं बुलेट प्रूफ जैकेट मैंने अल्रेडी पहन रखे है भाई अगर उसने माले चाकू आकू लाडी लाडी भाई खूब दबा दबा के मार दी फिर भी कुछ नहीं होगा टेंशन मतले अरे फिट तो ठीक है यार फिट तो कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई यार इसका विंग कितना टेड़ा मेड़ा हो गया एक्दम पिचकसा गया है वो तो शुक्र मनाओ भाई इस प्लेन ने हमें धोखा नहीं दिया तुम लोग यहीं रहों मैं जा रहा हूँ अरे ओल दा बेस्ट यार संभाल के जाना हूँ ओके सबसे मुश्किल टास्क ही है गैज इस सर्वियन नांसिंग लेड़ी के सामने आना और फिर ये देखना कि वो भाई जिन्दा छोड़ती है या फिर डिरेक्ली बिहूश करती है लेट्स को चलते हैं फटफट लोस्तौस मतलब लोस्तैंट उस में तुम हुई अल्रेड़ी चलते हैं फटफट तु सर्वियन नांसिंग लेड़ी के पास पिछले दो दिनों से हम लोग नौर्थ एंट्रन से आ रहे हैं जा रहे है कितने मैं पता नहीं कितने लोगों को उसने टपका दिया होगा मतलब कितने लोगों को गयब कर दिया होगा और वैसे भी वो इस वक्त तो पागल होई पड़ी है यार पागल होके घूम रही है जहां मेर को देखे गिने भाई मेर से तो एक वैसी गुस्सा है वो लेकिन हां भई वो direct मारेगी क्यों वो तरपा तरपा कि मारने की सोचेगी और इसलिए वो direct खतम नहीं करेगी पहले गिड्नैप करेगी और यही तो मैं चाता हूँ ताकि वो मेरे को गिड्नैप करेए मैं उसकी सीक्रेट लोकेशन पर पहुंच जहां पर सारे लोगों को इसने गिटनैप कर रखा है और वहां से सारे लोगों को बचा लूँ फ्लेयर का यूज करके एक पोर्टल क्रियेट करके तुम लोग देखते जाओ गैस मज़ा आने वाला है काफी डिफिकल्ट टास तो है बट आएगा जो भी हो सर्वियन डांसिंग लेडी कहां है तू इतनी जल्दी मिल जाएगी ऐसा कुछ एक्सपेक्ट नहीं किया था यार लिट्रली मैं अभी तो यह एरपोर्ट से निकला हूं मैं चलो किसमत अपना साथ दे रही है है सर्वियन डांसिंग लेडी को हराने में हुपसे ज्यादे इंपर्डेंट चीज है किसमत लग लग एकदम साथ होना चाहिए अपने इसको डेट्सको मेरे पास फोन है फोन एकदम चार्ज है और मेरे पास वैपन से बहुत सारे जिसमें से की सारे वैपन फैंक दू क्या मैं रखी लेते हैं क्या पता इसका ध्यान जाए मेरे वैपन्स पे चलो गाइस ओए सर्वियन नांसिंग लेडी ओए दिमाग खराब करका ता मेरा इतने दिनों से बोल तेरे सामनी आगे मैं क्या उखाड लेगी तू उखाडने के तो लगता है भाई बहुत कुछ उखाडने वाली है क्योंकि अपनी कुलारी निगा कि इसके अंदर कुछदा मैं तो बताओ तिरी भास अभव कया में है । मोमने उच्छफा कर्या संदाए अध्या लेगी हह मुक्तिं को एइम्र्च कहा व्ससरा गैच को इश्ड़ में पकिल के खाली कि ऊता बीशा भी राता था।िंस्तियों इसके अनदर आग्याखताव अबे, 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 माइक, अबे, माइकल, वो लेस्टर उट रहा, लेमार, वो पिंच, वो चॉप, भाइचा ब्यार कल्वे, हमने तेरे पर कितना बरोसा किया था कि तू हमें बचाने आएगा, या फिर तू सर्बीर नांसिंग लेडी को खतम करेगा, तूने कुछ पिछले दो दिन से आये हो, दिन रात कैसे पता चलता है तुम लोगों यहाँ पे, अरे यार, ऐसी हम तो अंदाज़ा लगाते हैं, मस्त, एकाद लोगों के पास घड़ी है, उससे पता चल जाता है, औरा भाई, ओ तेरी क्या है ये, अरे, ये सारे लोग है, जो लोसेंट से एक एक करके गायब हुए है, अब तेरी कितने सारे हैं ये, एक बात बताओ, फिछले दो दिन से मैं यहाँ पर पड़ा हुआ हूँ, अरे हाँ यार, अगर सर्मिया डांसिंग लेडी किसी को भी गायब करती है, तो वो अचानक से यहाँ पर आ जाता है इस टनल के अंदर और फिर दो दिन तक उसे होश नी आता, और फिर दो दिन बाद उसे होश आ जाता है, और तुमारे संगिया ऐसा ही हुआ, इसे माइकल यार, तू कैसा है, मैं तो ठीक हूँ यार, भाई तेर को इतने कुतों की तरह उसने मारा था एरपोर्ट पे, मैं तो तब से डर गया थ तो हम लोग सर्वें नांसिंग लेडी को, अरे यार जाओ, अभी तक तो खतम करनी पाए, अबे लेकिन टेंशन मतलो भाई, मैं तुम लोग को यहां पर बचाने के लिए आया हूँ, अरे क्या खाग बचाओ गया खुद यहां पर आ गया तुम, अबे जान बूच के आया ह हिस्सा है, प्लान यह है कि मैं तुम लोग के बीच आऊँगा, और एक पोर्टल क्रियेट करूँगा, जिस पोर्टल से मैं तुम लोग को बचा लूँगा, ठीक है, अरे यार, लेकिन कैसे होगा यह सब, अबे टेंशन मतलो, मैं आ गया हो ना, मैं तुम लोग को बचा पेंगे, अच्छा, तुम लोग का खाने पीने का क्या सिस्टम है, भाई, खाना वाना नहीं मिलता है, यह पूरे दिन में एक टाइम खाना मिलता है, वो भी एक दम बकवास सा, यह सर्मीर अनांसिक लीडी करना क्या चाहती, इतने सारे लोग को पकड़ के, अरे यार, इतन एक मॉश्टर की फॉज खड़ी करना चाहती है, यह तुझे कैसे पता भाई, अरे ऐसे अंदाजा लगा लिया यार, मैं तो अपनी मन गलत कहानियों बना रहा हूँ, बेवकुफ, मैं, मैं सीरियस, मान गया भाई, तेरी कहानियों को, यहाँ पे पड़े पड़े यह लोग वैसे बात में सचा ही तो है, में भी रीजन तो हो सकता है, क्या पता है, इन सारे लोगों मॉश्टर बना के सच में वो अपनी फॉज बनाना चाहती हो, मजाक मजाक में पिंजन ने तुक्का तो सही मार दिया है, खेड़ जो भी हो जो, तुम लोग एक बार लोग तो देख अपनी लोग कितने हैं यहां पर वैसे एक बात बदाओ, सर्वे नान सिंग लेडी यहां पर कभी आती जाती है, अरे हाँ जब से शिंजन गया तब एक बार आय थी यहां पर, तब एक मॉंस्टर भी आया था यहां पर, हमें तो यही पता चला और बाकी कुछ नहीं पता हम अच्छा वो सब मेर को पता है, बात मैं तुम लोग को बताओंगा मैं, ऐसे एक बात बताओ, यहां पर इतने ही सारे लोग है, अरे हाँ जितने भी लोग आये हैं, अभी तक सारे यही पर हैं, और हम लोग यार यही पर बस अपनी जिंदगी काटने और मरने का इंतजार कर अब बचाओंगा मैं, यार ये बंदे सीरियसली नी मान रहे, चलो, अब सुनो मेरी बात, भाई लोग कितने हैं यहाँ यहां पर, सीरियसली मैं, अब सुनो मेरी ध्यान से बात, अरे बचाओ गय कैसे, मेरे पास एक फलेयर नाम की चीज Hey यह है, वो फलेयर नाम की चीज, अरे इससे क्या होता है? इससे भाई मैं एक पोर्टल जनरेट करूँगा और वो पोर्टल डेरेक्टली खुलेगा लॉस सेंटॉस के अंदर अरे कुछ समझ में निया है यहार अरे हाँ यार थोड़ा अच्छे से एक्स्प्लेइन करो अपर देखो, सीन क्या है? लॉस सेंटॉस पहुंच जाएंगे बिलकुल और फिर सर्मे नांसिंग लेडी के चंगुल से छूट जाओगा तुम लोग अरे वाई यार आइडिया तो बढ़िया है अब मेरी एक बात सुनो जैसा कि तुम लोग मेरे सारे के सारे दोस्तों ट्रेवर, लेस्टर, लेमार, चॉप, पिंचें और माइकल मैं तुम लोग को यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम देना चाहता हूँ अरे क्या यार जैसी मैं पोर्टल उपन करूँगा सारे लोग ओ ये सुन लो ये सारे पीछे तक फटा फट से पोर्टल में जम्प करने लग जाना, ठीक है और तुम लोग की ड्यूटी है सारे लोग को एक एक करके उन लोग के घर पहुंचा देना एक बस भस छीन ले ला किसी बंदे से और उस बस के तुरू सारे लोग को घर पहुंचा देना, ठीक है ठीक है यार ठीक है टैंशन मतलो सबको पुँचा देंगे हैं अरे हम यूर इतना तो करी सकते हैं अरे हम ये जिम्मेदारी हमारी फ्रैंक्लिन टैंशन मतलो तुम ठीक है तो I guess guys यही सही टाइम है पोर्टल को उपन करने का Let's open this, come on, ready रहना Okay, तो यहां पर मैंने throw कर दिया है और इस तरीके से यहां पर यह कुछ तो निकल रहा है और इस से अभी finally पोर्टल जन्रेट हो जाएगा अरे अभी तक जन्रेट क्यों नहीं हो आया हर अभी हो जाएगा भाई, थोड़ा वेट करो, थोड़ा सा वेट Okay, थोड़ी ही दिर में हो जाएगा पोर्टल जन्रेट और फिर तुम लोग यहां से निकल जाना सीधे लोसेंटोस Here comes our portal, यह रहा भाई अरे वाई यार यह तो सच मुझ का एक पोर्टल है और मैं अभी ज़रा चेक करके आता हूँ कि यह पोर्टल परफेक्टली वर्क कर रहा है कि नहीं लेट्स को ठीक है अरे जल्दी जाना और वापस आना जरूर Okay, guys, let's check this out, come on Okay, भाई साब काम कर रहा है भाई, अपना पोर्टल काम कर रहा है Let's go भाई अरे तुम लोग आ चुके हैं फिलाल लॉसेंटॉस में कौन सी जगह है यह अरे तुमाँ चलियाड है भाई चलियाड के पीछे आ चुके हैं यह सेन एंड्रियाज है लॉसेंटॉस का अपना गाउं अरे वाई, पोर्टल काम कर रहा है एकदम पर्फेक्टली काम कर रहा है, वापस चलते हैं उस चुके अंदर सब को बताते हैs सुंओ फे, लॉसेंटॉस वालो पोर्टल सञ्सेसफुली काम कर रहा है अरे क्या सच में हम लोग फज्टनियाज से निकल पाएंगे पता नहीं भाई तो तिन महीने से यह लोग यहां पर बंद है फाइनली तुम लोग सभी के सभी निकल सकते हो लॉस सेंट आस के लोगो ध्यान से मेरी बात सुनो पोर्टल के बाहर जंप लगाते जाओ और माइकल, ट्रेवर, लेस्टर जितने भी अपने यह बंदे सब के सब तुमारी हेल्प करेंगे तुम लोगों के घर पहुँशने में तो फटा फट से निकलो, जाओ और मज़े करो अपनी जिन्दगी के यह क्या चीज है, पता नहीं छोड़ो चलो चलो निकलो निकलो फट फट से निकलते रौ निकलते रहो जल्दी चल्दी काम शुरू करो यह चाओ जूँगा फिलाल यह लोग तो अब जिन्दा ही नहीं तो यह क्या ही बाहर जाएंगे चोड़ो कोई निहीं काफी सारे लोग हो स्टेल हम लोग ने बचा लिय कालिया इससर mee अजीब हो गरीब सा बॉक्स है जो चमक रहा है भाई लेट्स चेक देट आउट क्या है फो हेंडल विथ एक्स्ट्रीम केर वर्निंग आगे पता नहीं क्या कंटेंस, एक्स्प्लॉजिफ लॉक लगा हुआ है यहां पे इस बॉक्से को ओपन करते हैं और देखें इसके अंदर है क्या इस बॉक्स के अंदर से एक ऐसे चीज मिली है जो मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था और वो चीज है यह वैपन पना नहीं कैसा अजीब हो गरीब सा वैपन है यह अरह बाई साव इसके अंदर से तो ब्लास्ट हो रहा ओ तभी लिखा था एक्स्प्लोजिव बहुत अजीब हो गरीब सा वैपन मिला है चलो कभी यूज कर लेंगे इसे भी फ्री का वैपन है छोड़े क्यूं मैं इधर ही चलो गैस अब हम लोग भी बाहर चलते हैं सब लोगों को बचा लिया एटलिस्ट मैं तो बचलू हूँ एट्स को ओके आ चुका हूँ मैं बाहर फाइनली वैसे दिन हो रहा था यार सही है वरना निकलते ही पता चला यहां सर्भी नांसिंग लेडी मिल गई और जादा दिक्कत हो जाती सारे लोग गए लगता है पिंचेन वगएरा और अपने माइकल वगएरा लगता है सबको बसवस में लेकर गए चलो सकसफ़ली यह काम तो हो गया आप इंतजार है तो बस आज रात का क्योंकि आज रात को होने वाला है सर्भी नांसिंग लेडी का दी एंड कैसे हो तुम लोग कहा हो मेरे फ्रेंड्स और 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 रास्ते में किसी की गाड़ी चीन के लाया हूं मैं और वो भी चकना चूर हो जाएगी लगता है ओ वाउ क्या रोल ओवर किया मैंने यार और एकदम बड़िया लेंडिंग भी ओय तुम लोग यहीं पर हो अरे यार तुम्हारे इंतिजार कर रहे हैं अच्छा बई और यह तू हवा में कैसे है अरे यह हूमन डैविल अपनी लग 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 पावर दिखा रहा है अच्छा ओय हूमन डैविल रहें दे बेप वावर दिखाना बंद कर यह बता सर्वियन डांसिंग लेडी को कैसे फिनिश करना है कुछ सोचा है अरे यार सोचना क्या है उसमें खतम कर देंगे वो सब छोड़ो पहले यह बताओ तुम जिन्दा बचके आगए अरे वाव यार बहुत ही बड़ी आप सर्वियन डांसिंग लेडी को बस खतम करने रह गया है बिलकुल पिंचन बच गया क्या हाँ भाई चॉप अब है सब बच गये दो चार पांच दस लोग छोड़के और सर्वियन डांसिंग लेडी ने जिनको वो उनका तो पता नहीं भाई लेकिन जिन लोगों को गिटनाप किया था उतने में से पांच-छे लोगों छोड़के सब बच गया है अब वो टेंशन तो खतम हो गई अब रह गई है सर्वियन डांसिंग लेडी उसको खतम करने को सोचा है अरे हां यार प्लैन तो बना है मैंने क्या प्लैन वही उसको रेड सरगल के अंदर बंद करेंगे अटेक करेंगे हैं पता चला अपनी अब बची हुई 50% में से 25% का यूज करके उसने नया मौश्र बना दिया हां यार बात तो सही है वही तो अलेकिन हमारा ही फाइदा है और कमजोर हो जाएगी वह अब चलना जिंदी भर यह करते रहेंगे उसके सारे मौश्र मारते रहेंगे हम लोग उके तो मतलब आज खतम कर देना है बिल्कुल उसे अरे बिल्कुल भाई तवाई मचा देनी है जो गया इस वीडियो को लाइक करो भी तक लाइक नहीं किया तो भाई सर्वेर नांसिंग लेडी को उसकी पावर यूज करने से रोग सकता हूँ अच्छा, वायर, लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन इसमें, इसमें क्या, इसमें मेरी जान जा सकती है, है, सीरियसली में, हायर, सीरियसली में, ऐसी तेर पास पावर्स है, जिससे वो अपनी पावर्स के यूज ने कर पाएगी, हाँ, मेर पास एक ऐसी पावर है, जिसको अगर मैं यूज कर दो सर्विया नान सिंग लेडी पे तो वो लगभग लगभग दो घंटे तक बिना पावर की हो जाएगी और इसको मारना बिलकुल आसान हो जाएगा अच्छा लेकिन अगर मैंने वो पावर यूज कर दी तो मैं नहीं बच पाऊंगा फिर अब तो रहां दे भाई नहीं नहीं उसकरेंगे हम कुछ और तरीका ढूण लेंगे तेर को भाई क्यों लूज करूँ मैं तू अपना दोस्त भाई तेर को कुछ नहीं होने देंगे हम लोग लेकिन फ्रैंक्लिन सोच लो अब सोच लिए कुछ और तरीका ढूण लेंगे यार उससर में अनांसिंग लेडी को खतम करने का लेकिन तेर को खोकर उसको मारने का फाइद है क्या नहीं नहीं हम लोग अराम से भाई तीनों मिल के फिनिश कर देंगे थेंक्यू फ्रैंक्लिन तो अपना दोस्त है यार तेरे लिए तो इतना बनता है तेरी जान भी कीमती अपने लिए चलो रास्ते में प्लैनिंग बनाते है आज़ा भाई शेंचन और यूमन डेविल बैठो अरे फैमिया चलो यार फटफट बैठ तो सही वैसे मेरे पास एक आएडिया है यार क्या एडिया है तुम्हारे पास मैं तो सोचा था उसको भाई कैप्चर करके और जितनी तेरे पास पावर्स है वैसे तेरे पास कोई और वैसी पावर है रेड सरकल वाली नहीं मेरे पास वैसी कोई पावर नहीं है वही रेड सरकल वाली है हाँ तो उसका यूज करके हम लोग सर्वेर नांसिंग लेडी को एक जगा पर रोक देंगे और फिर अटेक करेंगे यार हम लोग ऐसा कई बार अल्रेडी कर चुके है इससे कुछ होता तो है नहीं यह भी सही बात है और हर बार वऔर तबाहिं मचा देतीए है यह भी सही बात है तो Kathy of धे पर करें क्या खिरकर सोचते हैं मेरेपस एयार एक और बड़ीh आपावर है gefशे हैं मतलब मेरे connections by अ ता देखो आइडियो बहुत ही एपिक है हम लोग एक काम कर सकते हैं मैं अपनी पावर से वह जो पांस सेकंड दस सेकंड के लिए फ्रीज करता हूं सर्वियर नांसिंग लेडी को वो कर देंगे अच्छा ठीक है फिर फिर उसके बाद मैं अपनी फायर वाली पावर का यूज करके उसको जलाने की कोशिश करूँगा और वो नहीं जली तो अरे जल जाय यह ऐसे कैसे नहीं जलेगी वो ठीक है ठीक है ट्राइ करते हैं चलो पहले उस सर्वियर नांसिंग लेडी को ढूनते हैं हम लोग को जल से जल सर्वियर नांसिंग लेडी को ढूनना होगा भाई क क्या पता इतनी देर में वो कुछ और लोगों को गायप करके पहुंचा दे अपने उस गुफा में अरे लेकिन वहाँ तो तुम्हारा पोर्टल है यार हाँ ये भी सही बात है लेकिन पोर्टल क्या भरोसा भाई पोर्टल अभी तक बंद हो चुका हो क्या पता हाँ ये भी बात है इसे लिए भाई सर्वीर नांसिंग लेडी इससे पहले कि किसी और को गायप करे हमें उसको खतम करना पड़ेगा चलो फिर जल्दी से ढूनते हैं उसे लेट्स गो ढूनते हैं फटा फटा फट अरे यार ऐसे हाई वेस पे भटकते रहने से सर्वीर नांस कड़बड कड़बड हो जाएगी वेट अरे यार यह तो वही है फाइनली और यह एक सेकिंड तुम लोग जरा लोकेशन देखो भाई यह एक्जैक्ली वही लोकेशन है जहां पर हम लोगोंने सर्वीर नांसिंग लेडी को पहली बार देखा था क्या बात करें हो हाँ यह पूरे के पूरे लॉस एंड आउस में हम लोगोंने पहली बार देखा था यही पर उसे डांस करते हो देखा था और फिर वो मेरा बैड लग शुरू अब बहुत लबी कहानी है तुम लोगों पता होगा यही वो लोकेशन है और आज लगता है यह इसकी आखरी लोकेशन ब फ्रीज कर दिया है मैंने अब इसके अंदर आग लगाता हूँ देखा फ्रैंक्लिन अरे वा यार वो जब तक आग लगी तो इसके चारो तरफ रैड सर्कल भी बना दे यार रैड सर्कल की जरुद नहीं है यह ऐसी खतम हो जाएगी अब उसकी आग तो बुझ गई अई एक यह आग बुझा रही है तू आग लगा रहा है उसकी आग फिर से बुझ चुकी है यार लिटरली में अरे यार यह तो काफी पाउरफुल लगती है फिर से यूज करता हूँ चेलो फ्रैंक्लिन अब यार वो फिर बुझा लेगी भाई उसने फिर बुझा लिए वह हमारी अरफ बढ़ रही है भाई ओए दब हो चलिया उसने मेर को नहीं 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 अरे फ्रैंक्लिन रुक जाओ इसे फ्रीज करने कोशिश करता हूँ अरे फ्रीज भी नहीं कर रहा मैं फ्रैंक्लिन मैं क्या करूँ अब यार कुछ कर भाई यह तो यह तो फोड़ डालेगी अरे मेर को पकल डिया इसने छोड़ सरवें नांजिंग लेडी लेर को चोड़ अब भाई साभ यह तो लगता है कुछ जाद ही गुस्ते में आ चुकी है अरे मेर को चोड़ मैने तेरा क्या भी गाला है अरे मेर को पकल डिया फ्रैंक्लिन तेरी नहीं गड़बड हो गई ऑई शिंचन को छोड़ देओ सर्वेयर नांसिंग ड़ी तो मेर से पंगेले ओ नहीं बाई यह नहीं आई छोड़ रही है मेरी मेरी याग वाली पावर भी काम नी कर रहे है Franklin मैं क्या करूँ Franklin अब यार वो शिंचैन शिंचैन भाई उठ अरे फ्रेंबे यार नहीं छोडरी बेर को कुछता बना दिया है क्या करें अब लिटरली मैं यार क्या करूँ मैं अब ये सर्विया नांसिंग लेडी दम है तो मेर से पंगे ले मेर से पंगे ले तू बच कैसे गया वो फाइनली पहली बार बोली लेकिन क्यों बोली अरे मेर से भी पंगे मतले मेर से भी पंगे मतले आस तो गैसे गुस्से में आगई यह भाई किसी ही निए चोड़ी लगता है और एस्पैश्ली मेरे पीछे हाथ ढोके पड़ाई है यह क्या करूं से उससे मौत हो जाएगी लेकिन नई शिंचेन को बचाना भी तो है वरना वो तो शिंचेन और फ्रेंक्लिन दोनों को मार डालेगी लगता है यह सेक्रिफाइज मुझे करना ही पड़ेगा नई कर ही देता हूं यह सेक्रिफाइज बचाना पड़ेगा इन लोगो मेरे दोस्त है कर पारा मैं तो गोलिया मार रहा हूं गोलिया चल भी ने रही है पता नहीं कौन सी अलगी पावर लेकर आ चुकी है भाई यह अरे ठीक तो हो ना तुम बिलकुल भी ठीक नहीं हूं ब्रो अरे यार मेरे को छोड़ शिंचेन की जान बचानी पड़ेगी मैं चला फ्रेंक्ल यह पावर इस्तमाल करनी ही होगी अबै और हैंदे सॉरी ही वे उए यूमन डेविल उठ भाई वे उठ ब्रो वे उठ ब्रो वे उठ ना क्या अब रो तुझे अब यह तूने भाई क्या कर दिया मैंने तुझे मना किया दा भाई इस वाली पावर का यूस करने के लिए गार उसने मेरि जान बचाने के लिए अपनी जान दे दी। यार ये human devil भाई.. आरे लेकिन मैं ने तो मना किया था.. तु ने क्या भाई मैंने भी मना किया था लेकिन ये ओमानाई नी ne.. अरे आब क्या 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 भाई.. Human Devil ने सर्वेन नांसिंग लेड़ी को खतम करने के लिए अपनी जान दे दी इस मौके का हमें फायदा उठाना पड़ेगा भाई सर्वेन नांसिंग लेड़ी इस वक्त जल भुन चुकी है और उसके पास इस वक्त कोई भी पावर्स नहीं आगे एक दो घंटे के लिए अरे तो फ्रेंग बे हम लोग इसे खतम कर डालते है यार फटाफट भाई Human Devil हमारे दोस्त की मौत का बदल लेना पड़ेगा भाई सर्वेन नांसिंग लेड़ी से इसको पूरा फिनिश कर डालते हैं इस की मौत कर बोस्तो पूरा में पाल पावर्स नहीं रिपावर्स नहींकी मेरे बदले की अल्यका है जिस तरीके को तुम लोग कभी भी नहीं जान पाओगे भा । इस साभ यार कुछ नहीं हो रहे है, इसके पास लिटरली में अगले दो घंटे के लिए कोई पावर्स नहीं है बड़ स्टिल गाईज इसका हम लोग कुछ नहीं बिगाड पा रहे है क्योंकि मेरे को मारने का एक अलागी तरीका है मेरे पास लेजर वेपन भी है यार लिटरली में लेगी लेजर वेपन का भी कुछ फरक नहीं पड़ रहा है सीरिसली मैं सारे हथियार इस्तमाल कर दिये मैंने पता नहीं एक कौन कौन से हथियार है लेकिन फिर भी इस पे कुछ फरक ही नहीं पड़ रहा है और पीजी मारो भाई इसकी ऐसी तैसी मरजा अरे इस पे फरक क्यों नी पढ़ रहा है यार पता नी भाई अगले दो घंटे के लिए इसके पास कोई पावर्स नी है बड़े स्टिल गाईज इसको मारने का कुछ अलगी तरीका है अरे लेकिन ये तरीका पता कैसे चलेगा पता नी भाई ये तरीका क्या है क्या करें हम लोग अरे क्या करें उनवाले गुरु जी को शायद पता होगा भाई उनवाले बाबा जी को वो नौर्थ येंग्टन वाले लेकिन वहां तक जाएंगे तो और वापस आएंगे तो तब तक बहुत देर हो चुकी होगी तब तक तो इसकी powers वापस आ चुकी होगी तो फोन करें क्या लेकिन उसमें पास फोन कहा है और तुमारा कोई दोस्त भी तो अपनी बचा नौर्ट एंग्टन में जिसको फोन करोगे तुम यार तो क्या करूं मैं क्या करूं लिटरली में गाईज टाइम बस वेस्ट हुआ जा रहा है और हम लोग इस सर्वियन आंसिंग लेडी को मार भी नहीं पा रहे है हमारे दोस्त ने भाई अपनी जान दे दी है सर्वियन आंसिंग लेडी की पावर्स को डियक्टिवेट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ दो घंटे के लिए पड़ इस चीज का हम लोग लिटरली में कोई फायदा नहीं उठा पा रहे है भाई पता ही नहीं है कैसे यह सर्वियन आंसिंग लेडी को उम लोग खतम कर सकते है मुझे नहीं मार पाओगे दो घंटे पूरे होने वाले हैं अब यार अगर दो घंटे पूरे हो गए फिर तो गड़बड हो जाएगी अरे क्या करे यारब मेरे को कुछ नहीं समाज्या हा भाई क्या करना चीह अरे यार ये तो वापस से ठीक हो गई अरे अरे क्या करहा हो ओई, wait, wait मेरे को ये वेपन मिला था और यार क्या होगा इससे ओओ, फाइनिली कुछ हो रहा है नहीं, इन्हें नहीं पदा चल सकता, इन्हें नहीं पदा चल सकता, ओके, फानेली गाइस, कुस तो फरक पढ़ रहा है उस पे, लिटरली मैं आई, आइफ नो आइडिया, बड़ उस से, उस पे फरक पढ़ रहा है, और शायद, शायद ये डेड हो गई यार, इसी वक्त जला, जला के एक दम राख कर डालते हैं, अभी जला डालो भाईस नालायक को, ओके, ओके, चला भाई, चला, जितना चला सकती है, चला, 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 तू चला, फाइनली फाइनली गाइस वो जो वेपन था उससे कुस तो फरक पड़ रहा है चिला तो कितना चिला हैगी हटजा भाई शिंचन चिला ब्रो चिला और भाई साहब गई गई यह डेफिनेंटली गई अरे यार उस वेपन का थोड़ा और यूज करहो अब यह नहीं इतना काफ यह भाई खटम खटम अरे चोड़ो गाने सेरी वजा से मेरा है यूमन डाविल दोस्त कटम हो गया कि फाइनली फाइनली इसका दी एंड हो चुका है गाईज फाइनली लिट्रली में डालो भाई डालो और जलाओ इस नलायक को फाइनली सर्भी एंड नांसिंग लेडी इंड एज यू कैंसी गाईज खतम राक कुछ नहीं बचा इसका फिलाल हमारा दोस्त भी गया हुमन ड अरे यार सर्भी एंड नांसिंग लेडी का दी एंड हो गया फाइनली इसका दो दी एंड हो गया लेकिन अपना एक दोस्त का भी दी एंड हो गया क्या ही कर सकते हैं लेकिन जो भी हो गया इस इन सब चीजों में सर्भी एंड नांसिंग लेडी का फाइनली दी एंड हो जो भी हो, finally उसका the end हुआ, और इसी के साथ guys finally हमारी ये series भी complete होती है और आप तुम लोग को बार बार ये comment करने की जुरहत निया भाई final episode, one hour special one hour special final episode क्योंकि, सर्विया नांसिंग lady का हमेशे के लिए the end हो चुका है बाकि, ये series कैसी लगी तुम लोगो comment में जाकर बताना, वीडियो को अभी तक like नहीं है तो वीडियो को जाकर like करके चैनल को subscribe कर देना, और अगर तुम लोग पूरी series को binge watch करना चाहते हो, तो यहाँ पर click करके देख सकते हो, भाई, सारे episode मिल जाएंगे तुम लोगो, पाकि, इस part के बाद आगे, अब सर्वेरणान सेंग लेडियी का कोई part नहीं आने वाला, क्योंकि भाई, dead हो चुकी है वो already, अब क्या, finish वो, पाकि, वीडियो पस अंदर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, आप मिलते हैं नक्षी वीडियो में, तब तक के लिए, good bye